होंगे। आज हम बात करेंगे बेबी डॉज की रिकॉर्डिंग कुछ लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो दोस्तों वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें। तो बात करें पहली अपडेट की, तो यहाँ पर stake your two D N F T receive a free three D N F T progress. तो यहाँ पर इन्होंने ये कहा है कि अगर आप two D N F T stake करते हो तो आपको मिलेगा थ्री डी एन एफ टी। तो अच्छी बात है दोस्तों baby doge coin के लिए, जितने भी एन एफ टी बाय करते हैं उनके लिए। और अगर ऐसी baby doge coin धीरे धीरे अपना कदम आगे करता जाए तो आने वाले टाइम में दोस्तों baby doge coin का जो भविष्य है वो ब्राइट होने वाला है। दोस्तों बात करें यहाँ दूसरी अपडेट की, तो यहाँ पर Meta spent ten dollar million on their metaverse in 2021 and this is what Jack posted today. तो यहाँ पर जो ये ट्वीट करके इनका मतलब ये है था कि जो लोग अभी मेटावर्स में ट्रस्ट नहीं रखते और गेमिंग में ट्रस्ट नहीं रखते उनके लिए ये ट्वीट रखा गया है कि 2028 के बाद एक फ्यूचर में के प्लानिंग है, मेटावर्स के प्लान है और एनएफटी का जो दौर आने वाला है इसको लेकर इन्होंने रिट्वीट किया है। जब आने वाला टाइम में मेटावर्स का है वो जो टाइम रहेगा दोस्तों, और वहीं दोस्तों फ्यूचर रहेगा, फ्यूचर में मेटावर्स का ही रहेगा। इन्होंने रिट्वीट करके पब्लिश करके बताया दोस्तों। वहीं बात करें तीसरी अपडेट की, तो यहाँ पर बैन की तरफ से निकल के आ रही है, thanks for the shout out ETS daily trending project by CertiK. तो यहाँ पर सर्टिक की रिपोर्ट की बात करें तो यहाँ सर्टिक के प्रोजेक्ट में baby doge coin पहले नंबर पर देखने को मिल रहा है। वहीं दोस्तों बीएनबी चैन दूसरे नंबर पर और सीबा स्वैप तीसरे नंबर पर देखने को मिल रहा है। वहीं बात करें चौथी अपडेट की, तो यहाँ पर कॉइन एक्स ग्लोबल की तरफ से निकल के आ रही है, what are you searching on coin X dot com today. तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा सर्च किए जाने वाला कॉइन में baby doge coin पहले नंबर पर देखने को मिल रहा है दोस्तों। वहीं बात करें पांचवी अपडेट की, तो यहाँ पर I want to hold your hand and want to fly in the Mars. तो यहाँ पर बाइनांस के जो सीईओ हैं उनकी तरफ से baby doge coin को लेकर काफ़ी जो हिंट दिए जाते हैं उस अकॉर्डिंग देखने वाला टाइम रहेगा दोस्तों। आने वाला टाइम में baby doge coin की जो लिस्टिंग है वो बाइनांस पे आपको बहुत जल्द ही देखने को मिल सकता है दोस्तों। वहीं बात करें लास्ट अपडेट की, तो यहाँ पर 2022 you missed Doge Shiba Inu, वहीं 2021 you missed baby Doge, वहीं दोस्तों 2022 don't miss. तो यहाँ पर इन्होंने ये कहा है कि baby doge coin का ही नाम आ जाए दोबारा और सब का सकता है। वहीं दोस्तों लवली इनू प्रोजेक्ट है जो बी डाइस पर है। तो आपको क्या लगता है कि आप भी कमेंट करके अपने राय जरूर बताना दोस्तों। बात करें इसके करंट प्राइस की, तो दोस्तों जीरो पॉइंट छः थ्री परसेंट के आसपास अभी ग्रोथ देखने को मिल रहा है। वहीं इसका मार्केट रैंक देखें तो 232 के आसपास इसका मार्केट रैंक है। वहीं वॉच लिस्ट देखें तीन लाख पैंसठ हज़ार तीन सौ छप्पन के आसपास इसको वॉच लिस्ट में रखा गया है।
वहीं ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रहा है दोस्तों, 18% से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल रहा है पिछले 24 घंटे में। वहीं इसका मार्केट कैप 0.65% के आसपास इसका ग्रोथ देखने को मिल रहा है। दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, अगर चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।